नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपके एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे दिसंबर माह का गिरिराज का सेकंड पार्ट। एक पार्ट इसका बना चुका हूँ, अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर किसी भी पर्सन ने अभी तक जून से लेकर नवंबर माह के online quiz and PDF file आपको चाहिए तो आप मुझे nine six two five seven three six eight nine zero पे मैसेज कर सकते हैं। साथ में आपको पीडीएफ भी उपलब्ध करवाई जा रही है गिरिराज पत्रिका के। तो nine six two five seven three six eight nine zero पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हैं। उस चैनल के माध्यम से, उस ग्रुप के माध्यम से आपको डेली न्यूज़पेपर, हर सप्ताह गिरिराज पत्रिका की पीडीएफ, हर सप्ताह हिमाचल प्रदेश के जितने भी साप्ताहिक करंट अफेयर बनते हैं उसकी पीडीएफ उपलब्ध करवाई जा रही है। और मॉर्निंग में सात बजे क्लास होती है, उस क्लास को भी आप मिस ना करें। उसमें जितने भी हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्जाम हो चुके हैं उनके ओल्ड क्वेश्चन पेपर की रिवीजन आपको करवाई जा रही है। तो प्लीज़ वीडियो अंत तक बने रहें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। राज्य में सतत और समावेशी सामाजिक आर्थिक विकास को गति प्रदान करने के उद्देश्य से राज्य सरकार ने rising Himachal global investor meet का आयोजन किस वर्ष किया था? 2017, 2018, 2019, 2020। तो इसका आयोजन किया गया था धर्मशाला में 2019 में। C option is right. हिमाचल प्रदेश ease of doing business में कौन से स्थान पर है? पांचवें, छठे, सातवें, आठवें। तो हिमाचल प्रदेश ease of doing business में देश में कौन से स्थान पर है? तो वो आपके सातवें स्थान पे। C option is right. Dhauladhar पर्वत श्रेणी का आरंभ कहाँ से होता है? बद्रीनाथ के पास ऊपरी हिमालय पर्वत श्रेणी से, बद्रीनाथ के पास निचली पर्वत श्रेणी से, बद्रीनाथ के पास भारी पर्वत श्रेणी से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बद्रीनाथ के पास ऊपरी हिमालय पर्वत श्रेणी से। ए ऑप्शन is right. तो वीडियो के अंत में महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में विस्तार से चर्चा भी करेंगे और आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। कैलूरी बोली किस जिले में बोली जाती है? शिमला, बिलासपुर, कुल्लू, हमीरपुर। तो ये बोली बोली जाती है आपके बिलासपुर में। कौन सी? Kailuri. B option is right.
इंडियन आर्किटेक्चर नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Adam Smith, Percy Brown, Ramnath Kovind Singh, Narendra Modi. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पर्सी ब्राउन के द्वारा इंडियन आर्किटेक्चर नामक पुस्तक लिखी गई है। किसके द्वारा? पर्सी ब्राउन के द्वारा। तो बी ऑप्शन इज़ राइट. अगर आपने जून से लेकर नवंबर माह तक सारी गिरिराज की महत्वपूर्ण वीडियो देखी होगी तो जब भी आप एग्जाम में आप पेयर होंगे तो HP gk का कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। और जून से लेकर नवंबर माह तक आपने साप्ताहिक हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर की वीडियो भी देखी होगी, तो जितने भी आपके एग्जाम हो चुके हैं या होने वाले हैं तो उसमें आपके जितने भी gk क्वेश्चन पूछे गए हिमाचल प्रदेश के, वो आपको इस चैनल के माध्यम से करवाए गए थे। तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहे। मसरूर कांगड़ा का एक अच्छा मंदिर किस शैली में बना हुआ है? नगर शैली, पैगोड़ा शैली, शिखर शैली, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नगर शैली। ए ऑप्शन इज़ राइट. भारतीय गुरु पद्म संभव ने तिब्बत की यात्रा कब की थी? पांचवीं सदी में, सातवीं सदी में, आठवीं सदी में, दसवीं सदी में। तो इनके द्वारा जो तिब्बत की यात्रा हुई थी आठवीं सदी में ये की गई थी, जो भारतीय गुरु हैं पद्म संभव के द्वारा। तो सी ऑप्शन इज़ राइट. तो ऐसे क्वेश्चन भी बनेंगे आप एग्जाम में। तो डेली साढ़े सात बजे क्लास होती है, इस क्लास को आप मिस ना करें। साप्ताहिक वीडियो आती है हिमाचल करंट अफेयर एंड गिरिराज साप्ताहिक की। चंद्रभागा समुद्र तट किस राज्य में स्थित है? गुजरात, केरल, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा। तो जो आपका चंद्रभागा समुद्र तट है वो आपके उड़ीसा में स्थित है। डी ऑप्शन इज़ राइट. दूरसंचार विभाग की हालिया अधिसूचना के अनुसार जनवरी 2021 से लैंडलाइन से मोबाइल पर कॉल करने के लिए कौन सा प्रीफिक्स नंबर डायल करना अनिवार्य होगा? जीरो, एक, दो, तीन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जीरो। जो आपके जनवरी 2021 से अगर आप लैंडलाइन मोबाइल से किसी को कॉल करेंगे तो आपको जीरो डायल करना होगा सबसे पहले। तो ए ऑप्शन इज़ राइट. दुहारे सरकार कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा आरंभ किया गया है? केरल, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल के द्वारा दुहारे सरकार कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो C option is right. USA air quality index के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है?
दिल्ली, लाहौर, इंदौर, कोलकाता। तो 27 का राइट आंसर हो जाएगा यूएसए एयर क्वालिटी इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है लाहौर। बी ऑप्शन is right. अब बात करते हैं वीडियो के अंत में महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में। तो आज हमारा टॉपिक है कि कौन सा मंदिर किस शैली का बना हुआ है, क्योंकि यहाँ से आपका हर एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं कांगड़ा का जो कांगड़ा का जो मसरूर रॉक कट मंदिर है वो किस शैली का बना हुआ है? तो ये बना आपका शिखर शैली का, शिखर शैली का। तो इसे भी आप याद रखें। और इस शैली के जो मंदिर है, जो उनका जो ऊपरी हिस्सा है वो चोटीनुमा होता है, चोटीनुमा। इसे भी आप याद रखें। तो वीडियो को कोई भी पर्सन स्किप ना करें, वीडियो में अंत तक बने रहें। जो ये टॉपिक करवा रहा हूँ यहाँ से आपका एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट बात करें जो आपके कांगड़ा में जो चित्र हैं और जो सुजानपुर टीरा में नर्मदेश्वर मंदिर, नूरपुर का जो ब्रज स्वामी मंदिर है और स्पीति की जो तपोमठ मंदिर है वो किस शैली के बने हुए हैं? जो आपके सुजानपुर टीरा में, सुजानपुर टीरा में जो आपका नर्मदेश्वर मंदिर है वो किस शैली का बना हुआ है? तो ये आपका समतल शैली का बना हुआ है। बात करें नूरपुर का वज्र स्वामी मंदिर, नूरपुर में आपका एक वज्र स्वामी मंदिर है वो किस शैली का बना हुआ है? तो वो भी आपका समतल शैली का बना हुआ है। अगली बात करें जो स्पीति के तपोमठ हैं वो किस शैली के बने हुए हैं? तो वो भी आपके समतल शैली के बने हुए हैं, इसे भी आप याद रखें। नेक्स्ट बात करें जो कांगड़ा में ब्रजेश्वरी मंदिर है वो किस शैली का बना हुआ है? तो वो बना आपका गुम्बदाकार शैली का, गुम्बदाकार शैली का ये बना हुआ है कांगड़ा का ब्रजेश्वरी मंदिर। नेक्स्ट बात करें ज्वालाजी में जो मंदिर है, ज्वालाजी मंदिर वो भी आपका गुम्बदाकार शैली का बना हुआ है। नेक्स्ट बात करें चिंतपूर्णी मंदिर किस शैली का बना हुआ है? चिंतपूर्णी मंदिर किस शैली का बना हुआ है? तो ये भी आपका गुम्बदाकार शैली का बना हुआ है। नेक्स्ट बात करें जो आपका बिलासपुर में नैना देवी मंदिर है वो किस शैली का बना हुआ है? तो ये भी आपका समतल शैली का बना हुआ है। और जो आपके सिरमौर में बाला सुंदरी मंदिर है, बाला सुंदरी मंदिर सिरमौर में, ये भी आपका समतल शैली का बना हुआ है। तो यहाँ से आपका कोई भी एग्जाम होगा, यहाँ से आपको हर एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, तो इसे भी आप याद रखें। नेक्स्ट बात करें जो शिमला में जो आपका हटकोटी मंदिर है वो किस शैली का बना हुआ है? तो वो भी वो आपका स्तूपाकार शैली का बना हुआ है। हटकोटी मंदिर जो कि आपके शिमला में स्थित है किस शैली का बना हुआ है? तो वो बना आपका स्तूपाकार शैली का, स्तूपाकार शैली का, इसे भी आप याद रखें। और इस मंदिर में शिव की शैली को बहुत महत्व दिया गया है, इसे भी आप याद रखें। और जो स्तूपाकार शैली के मंदिर हैं वो आपको शिमला में देखने को मिलेंगे, खासकर जुब्बल के क्षेत्र में, जुब्बल के क्षेत्र में, इसे भी आप याद रखें। नेक्स्ट बात करें जो आपके बंद छत शैली के मंदिर हैं, बंद छत शैली के मंदिर वो हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित हैं? बंद छत शैली के मंदिर, और ये सबसे प्राचीन शैली थी, सबसे प्राचीन शैली हुआ करती थी बंद छत शैली के मंदिर। सबसे पुराने जमाने में बंद छत शैली के मंदिर बनाए जाते थे। तो आपने नाम सुना होगा भरमौर का लक्षणा देवी मंदिर एंड शतराड़ी का शक्ति देवी मंदिर, वो आपके बंद छत शैली के बने हुए हैं। भरमौर में लक्षणा देवी मंदिर है, ये आपका बंद छत शैली से बना हुआ है। और शतराड़ी चंबा में शक्ति देवी मंदिर है, ये भी आपका बंद छत शैली से बना हुआ है। अगली बात करें जो पैगोड़ा शैली के मंदिर है वो हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? पैगोड़ा शैली मंदिर, तो ये आपके कुल्लू के हडिम्बा देवी मंदिर, कुल्लू में आपका हडिम्बा देवी मंदिर है, ये आपका बंद छत शैली का, सॉरी पैगोड़ा शैली का है। और जो आपका मंडी का पराशर मंदिर है ये भी आपका पैगोड़ा शैली का है, पैगोड़ा शैली का। मंडी में जो आपका पराशर मंदिर है ये आपका पैगोड़ा शैली का है, तो इसे भी आप याद रखें। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। अगर किसी भी पर्सन को जून से लेकर नवंबर माह तक गिरिराज के मासिक पीडीएफ एंड जून से लेकर नवंबर माह तक आपको हिमाचल करंट अफेयर की पीडीएफ चाहिए होगी तो हमारे आप व्हाट्सएप ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हैं और आप मुझे nine six two five seven three six eight nine zero पर भी मैसेज कर सकते हैं। उस ग्रुप के माध्यम से आपको daily newspaper and other information and GK के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक होते हैं वो डिस्कस किए जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।